नमस्कार दोस्तों चंडी के डूटीक में आपका स्वागत हैं दोस्तों आज मैं आपके लिए ब्लाउज की बैक का एक बहुत ही सुन्दर शट जाइन लेकर के आया हूँ जिसके लिए यहां पे हमने ब्लाउज की बैक साइड कटिंग की हुई है नीचे की साइड हमारा अस् वो ही हम यहां पे कलर यूज कर शकते हैं तो इन कपड़ों से मैंने इस परकार की एक डोरी वाली पाइपिन तियार की हुई है जो कि हम यहां पे गले में लगाएंगे और डिगाइन के लिए इस परकार के मैंने यह तीन कलर से इस तरीके से ट्रेंगल से पीस तियार की हु आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको हर आने वाली वीडियो की अप्डेट मिलती रहे हैं तो आईए शुरू करते हैं यहाँ पर दोस्तो जितना हमने मेट्रेल तियार किया हुआ है इसको हमें एकसाइड कर देते हैं और यहाँ पर हमें कटिंग करनी हैं बिलाउज के ओपर तो यहाँ पे broad length और deep length देखते हैं तो जैसे हमने यहाँ पे broad length रखनी है तकरीबन शाड़ेच हैं तो हम यहाँ पे 13 इच पे निसान लगाएंगे और deep length रखनी है हमें यहाँ पे तकरीबन 9 से 7 इच की तो यहाँ पे जो हमारी save आएगी इस परकार की हमने यहाँ पे save डालने है यह हमारी तियार गले की save आएगी लेकिन हमें आगे की designing करनी है तो आगे की designing के लिए हम इस निसान को आगे तक लेके जाएंगे इस परकार से एक निसान यहाँ पे सिधा लगा लेंगे ताकि हमें idea हो जाए कि save हमारी बिल्कुल सही होनी चाहिए फिर हम यहाँ पे इस परकार की save डालते है और इस निसान को नीचे तक इस तरीके से मिलाते है अब हम इस point से यहाँ पे इस परकार की save डालेंगे जो यह piece बनेगा हमारा यह golden color का बनेगा यह डब्बी का आपने ध्यान रखना है यह डब्बी हमारी proper same cutting होनी चाहिए तो इसे cutting करने के लिए हम यहाँ पे क्या करेंगे नीचे का कपड़ा हमने इस तरीके से ही छोड़ देना है और यहाँ पे उपर से cutting करनी है इस परकार से इस तरीके से हमने एक save यहाँ पे cutting कर लिया है उपर के गले की अब हमें यहाँ पे same इसी परकार की save डालनी है तो हम यहाँ पे क्या करेंगे एक निसान बिल्कुल सीधा लगाएंगे यहाँ पे इस परकार से और एक निसान इस तरीके से यहाँ पे सीधा लगाएंगे इस परकार तो यह हमारा चोरस निसान लग गया है यहाँ से हमने इस side भी 2 inch पे निसान लगाना है दूसरी साइड भी डाइंच पर लगाना है और इस साइड भी हमारा यहां पर डाइंच पर आएगा और नीचे की साइड भी डाइंच पर आएगा तो हमारा अब हमने यहां पर सेव डालनी है एक दूसरे को इस तरीके से मिलाते हैं ताकि हमारी प्रोपर एक जैसी सेफ बन जाए इस परकार से जिस सेफ के अनुसार हमने इस गोलाई को कटिंग किया है सेम उसी परकार हमारी यहां पर यह गोलाई आ जाती है और इस गोलाई को हम आगे की साइड इस परकार से मिलाते हैं इस तरीके से अब हमने इसी निशान के उपर कटिंग करनी है और यहां पर हम नीचे से कटिंग करेंगे जो यह पीस हमरा यहां से कटा हुआ है कटिंग किया है हमने यह हम गोल्डन कलर का लगाएंगे इस परकाट से और यहां पर पूरे गले में पाइपिन लगाएंगे नीचे की साइड पाइपिन लगाएंगे तो आईए इसको बनाने का तरीका देखते हैं इस परकार से दोस्तों हमने यह यह ब्लाओज को ओपन करते हुए set किया है बिचाया हुआ है अस्तर को अभी हमने यह जोइंट नहीं करना है क्योंकि सबसे पहले हम यह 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 पे piping निकाल लिए है तो सबसे पहले यहाँ पे पाइपिन निकालेंगे फिर उसके बाद हम अस्तर जोइंट करेंगे और अस्तर इसमें ही पाइपिन के साथ में पल्टा जाएगा और आप देखोगे किस तरीके से बड़ी ही खुबसूरती से पाइपिन भी तियार आएगी और आगे का डियाइन ह सबसे पहले दोस्तों में यहाँ पे पाइपिन लगानी है पाइपिन हम यहाँ पे इस परकार से रखते भी लगाएंगे इस तरीके से रखेंगे और मार्जन यहाँ पे आपने कमी रखना है एक पैर का ही मार्जन रखना है जाँ पर हमारी नोक आएगी वहां पर हम इस पर कार से एक कट लगाएंगे जाँ पर कार से एक कार से एक कार से एक कार से एक लगाएंगे इस पर कार हमने एक साइड में यहां पर पाइपिन लगा लिए अब हमें यहां पर हलके हलके कट लगाने होते हैं इस पर कार से ताकि हमारी पाइपिन अच्छे से से एक हो जाएंगे दूसरी साइड से देखेंगे हम पूरी पाइपिन में हमने एक पैर का ही यहां पर मार्जन रखा है इस तरीके से तो सेम तरीके से हम दूसरी साइड का जो दूसरी साइड की बैक है उसमें भी हम पाइपिन लगा लेते हैं इस परकार दोस्तों हमने दोनों साइड यहां पर पाइपिन कंप्लीट कर दी है अब हम यहां पर अस्तर जोएंट करना है तो अस्तर हम इस परकार से जोएंट करेंगे जिसमें की हमारी यहां पर पाइपिन भी अंदर की साइड फोल्ड हो जाती है इस परकार से रखेंगे अस्तर को और यहां पे इस तरीके से रखते वे सेंटर का ध्यान रखेंगे और यहां से हम एक साइड से मिला लेते हैं इस परकार जिसे हमने कटिंग की विए यहां पे हम सेंटर में दो बाध कर लेंगे इसके इस परकार से अब हमें पाइपिन वाली सिलाई के उपर सिलाई लगानी है ी जम जरेखिन वपर सेक के पाझ झाली सिलाई वाली सिलाई ी जम पाही बंग Hayır किको पैपिन है इस पर कार्वनिया पर इस लाई कम्प्लेट की है अब हम एक पैर का मार्जन रखते हुए यहाँ पर एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर देते हैं अब यहाँ पर कट लगाएंगे जहाँ पर नोकाती है और हलके हलके कट पूरे पीस में इस तरीके से लगा लेते हैं इस परकार कटिंग करने के बाद अब हम बीज से इसको इस तरीके से पलटते हैं तो यहाँ पर हमारी यह पाई भीन आ जाती है इसको अच्छे से हम प्रेस से सेट करेंगे प्रेस करने के बाद दोस्तों इस परकार से हमारी यहाँ पर पाई पिन आएगी और सेम इसी तरीके से हम दूसरी साइड का पीस भी तियार कर लेते हैं तो यहाँ पर हमने दूसरी साइड का भी सेम तरीके से पाईपी निकालते वे बैक साइड तियार कर ली है अब हमें यहां पे जो हमने यहां के लिए पीस cutting किये थे शुरुवात में ही ये वाले, इनको त्यार करना है, इनको त्यार करने के लिए हमें क्या करना है, ये मैंने बताये थे आपको एक golden color के लगाने हैं तो हमने दो पीस सेम इसी तरीके के, यहां पे margin भी margin चाहिए और इस side भी margin चाहिए तो इनको तयार करते हैं तयार करने के बाद फिर इनको attach करेंगे इनको तयार करने के लिए यहाँ पर हम क्या करेंगे पाइपिल लगाएंगे सबसे पहले हमें देखना होता है कि हमें कौन सी side अंदर की side रखना है और इस साइड के अंदर की साइड तो यहाँ पर हम क्या करेंगे एक निसान लगा लेंगे इस परकार से निसान लगा लेंगे दूसरी साइड भी निसान लगाएंगे तो यह कोना हमें यहाँ पर तयार रखना है तो इसको तयार करने के लिए हम सबसे पहले तो पाइकिन लगाते है इस परकार से रखेंगे पाइकिन कि यहां पर इस परकार से कट डालने और पाइपिन को इस परकार से गुमा ले पाइपिन लगाने के बाद इस परकार से एक पीस रखेंगे हम यहां पर और इस तरीके से रखते हुए फिर से सिलाई लगाएंगे पाइपिन के साथ-साथ इस बार हम यहां पर डोरी भी लगाएंगे जो हमने डोरी बनाई हुई है इसको हम यहां पर इस तरीके से रखते हैं नीचे की साइड नोक के बिलकुल सेंटर में और यहां पर बार की साइड निकालते हैं हल की सी इसके उपर सिलाई लगाते हैं इस सिलाई में यहां पर दोरी दब जाती है अब हलका हलका मार्जन कटिंग करेंगे और यहां पर एक बार पक्का करेंगे क्योंकि हमारी डोरी है अंदर की साइड अब हम हलकेल के इस परकार से कट लगाएंगे और यहां पर इसको बीच से इस परकार से पलट लेंगे यहां पर डोरी खेंचेंगे तो इस परकार के हमारी यहां पर यह सेव आएगी सेम इसी तरीके से हम दूसरी साइड का पीस भी तियार कर लेते हैं दोनों पीसों में दोस्तों हमने यहां पर इस परकार से पाइप इन कंप्लीट कर लिए है और यहां पर डोरी भी हमारी इस तरीके से आ जाती है अब हमें इन्हें अटेच करने हैं इस परकार से रखते हुए यहां पर देखते हैं दोनों साइड हमारा बिल्कुल बराबर सेफ रहनी चाहिए इस परकार से इस तरीके से इस परकार रखते हुए हो पहले निसान लगाएंगे और फिर सिलाई से अटैच करेंगे सेम इसी तरीके से दूसरी साइड का पीस भी हम अटैच करते हैं दोनों साइड का पीस अटैच करने के बाद हमारी जो गले की सेवे इस परकार से आएगी बहुत ही कुपसूरती से हमने पाइप इन के साथ यह तियार किये है अब हमें नीचे की साइड यह जो हमारा गैप रहता है एक इंच का यह कवर करना है तो इसको कवर करने के लिए हम यहाँ पर क्या करेंगे जो हमने ट्रेंगल सेफ के पीस तियार किये हैं यह लेंगे इसको भी हम ट्रेंगल सेव में इस तरीके से बना लेते हैं, अब हमने यहां पे एक के बाद एक पीस लगाना है, जैसे एक लगाएंगे हम यहां पे रेड कलर, नीचे की साइड ब्लेक आ जाएगा, बीच में रेड और फिर गोल्डन, इसी परकार से हम फिर से ब्लेक लगाएंगे और फिर हम गोल्डल लगाएंगे तक्रीबन तिन तिन लेयर इस परकार की हम बना लेते हैं फिर से बलेट लगाएंगे फिर रेड और फिर गोल्डन कि यहां पर इस परकार से हमने यह पीछ त्यार कर लिया है अब इसको हम इसी सेव में अटेज करते हैं यहां पर इस तरीके से रखेंगे इस परकार से और हलका सा यहां पर पीछ में गैप डालना है और इस तरीके से हम यहां पर इसको अटेज करेंगे अटेज कर लिया है अब सेम इसी तरीके से बराबर गयप रखते हुए दूसरी साइड भी इसको अटेज कर लेते हैं इस परकार दोस्तों हमने नीचे की साइड भी यहां पर कम्प्लीट कर ली है और इस परकार दोस्तों हमने यहां पर बहुती सुन्दर तरीके से यहां पर बिलाउज का डियाइन कम्प्लीट किया है दोस्तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को सेर्वे लाइक जरूर करें धन्यवाद दोस्तो